गुड मॉर्निंग मेरे प्यारे सातियों एयों मेरे प्यारे बच्चों आप सभी कैसे हैं उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे मेरे प्यारे बच्चों आज 12 जन्वरी 2019 और आज हमारे ममता की मा चैनल पर जितेश बच्ची है उसके पती निखिल का है आज जनम दिन और उसने कहा था भाई मा जी मेरे हजबन का जनम दिन मना दीजे तो जब जिस तरह उसने रिक्वेस्ट किया मुझे याद आगया कि रिलेशन्शिप बेट्वीन हस्बन और वाइफ शुड़ बी वन आफ दा क्लोडेस्ट फ्रेंड जो बहुत ही क्लोज हो एक पती पतनी का रिस्ता एक घने मिच्र की तरह होता है बेस्ट फ्रेंड की तरह होता है जहां पर पूर्ण समर्पन होता है तो मेरे प्यारे बच्चों पहले तो हम जितेश के लिए और निकल के लिए कहना चाहेंगे दुआ है कि काम्याबी के हर शिकर पे आपका नाम होगा आपके हर कदम पर दुनिया का सलाम होगा हिम्मत से मुश्किलों का सामना करना हमारी दुआ है कि वक्त भी एक दिन आपका गुलाम होगा तो निखिल के लिए हमने कुछ बनाया भी है जो कि सुनाना चाहेंगे बारा जन्वरी साल दो हजार उन्नीस है सातियों निखिल के जनम दिन को मनाना है सातियों जितेशी के पती हैं ये कुकी कहें सभी बेहनों के दुलारे चाहें उन्हें सभी इनों ने भी सब का ख्याल रखा है सातियो निखिल के जनम दिन को मनाना है सातियो 12 जन्वरी साल 19 है सातियो निखिल के जनम दिन को मनाना है सातियो मिठाई की दुकान चलाते मीठे हैं ये बड़े मिठाई की दुकान चलाते मीठे हैं ये बड़े छोटों से प्यारी करते बड़ों के चरणों में है पड़े पतनी के सपनों को भी पूरा किया है सातियो निखिल के जनम दिन को मनाना है सातियो गानों की शोकीन बड़े नारियों को देते हैं सम्मान शानदार विक्तित सुनदर विचार हैं इनकी शान जितेश के मन भावन उनके दिल में समाए है सातियो निखिल के जनम दिन को मनाना है सातियो कुसम इश्रा ने गीत में सभी की शुब कामना को मिलाया जीतेशी के कहने पर ये गीत है गाया जोड़ी बनी रहे इन दोनों की ये काम ना है सातियो निखिल के जनम दिन को मनाना है सातियो 12 जनुरी साल उनिस है सातियो निखिल के जनम दिन को मनाना है सातियो निखिल के जनम दिन को मनाना है सातियो तो भई प्यारे निखिल आपको ममता की मा चैनल की तरफ से जनम दिन की बहुत बहुत शुब कामना है इश्वर करें आप दोनों में इसी तरह प्यार बना रहें जैसा कि हमारी जितेश बेटी ने लिखा कि आपका बहुत ही शानदार विक्तित हैं आप सभी नारियों को सम्मान देते हैं ना कोई गलत बात किसी को कहते हैं ना ही गलत बात सुनते हैं बहुत अच्छी क्वाल्टी है या आपकी जैसे हमा कहा गया है कि यदि आप घर में शेर बनके रहते हैं तो पत्नी क्या करेगी दुर्गा बनकर आपके उपर सवारी करेगी लेकिन घर में यदि आप नारायन बनकर रहते हैं तो पत्नी भी लक्षमी बनकर आपकी सिवा करती है वो अनपूनला बन जाती है उसके तो बड़े ही प्यारे रूप है तो जितेश जी आपका ये रूप हमें बहुत पसंद आया और हम साथ में जितेश जी कहेंगे विश्यू हैपी बर्डे आपको जनम दिन की बहुत बहुत शुप काम नहीं भाई जितेश एक बहुत अच्छी पत्नी है क्योंकि निखिल ने उसको अच्छा बनाया है कहते है एक गुड हस्में makes a good wife जो अच्छा पत्टी होता है वही अच्छी पत्नी का निर्मान कर पाताहै जब आप घर में सयोग देंगे पत्नी को प्यार देंगे सम्मान देंगे तो क्या करीगी वो पती नहीं फिर पती परमेशन हो जाते है आप उसके लिए बेहत प्यार करती है बेहत सम्मान करती है तो जितेश जी निखल जी आप दोनों को मेरी भी उमर लग जाए सारी जहां की खुशियां आप लोग के पास हो आप दिन दोनी राज चोगनी तरक्की करते रहे आपको ममता किमा चैनल की तरफ से बहुत बहुत प्यार और आशिरवाद मैंनी मैंनी हैपी रिटर्न्स आफ डे डियर निकल अच्छा बाई सबको टाटा बाई बाई सबको मेरा नमस्कार हम सबी फिर विलेंगे कल एक नई कहाने के साथ